तो गाइज ये रहा हमारे पास Vivo का V29 latest smartphone और गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले इसी Vivo v29 के टॉप थ्री तीन बहुत ही बेहतरीन कमाल के features आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये features आप लोग को देखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है क्योंकि ये Vivo v29 का सबसे कमाल का तीनों features होने वाला है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है, वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली ऐसी ही tips and tricks की वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। लाइक कर दीजिए वीडियो को। तो चलिए आज का एक कमाल का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले फीचर की बात करें तो अगर आप लोग गेमिंग करना पसंद करते हो, अगर आप लोग को गेम खेलने में काफी ज्यादा इंटरेस्ट है, तो ये Vivo v29 smartphone में जो है वो आप लोग बहुत ही अच्छी तरीके से जो है वो गेम खेल सकते हो। इसका प्रोसेसर जो है वो काफ़ी अच्छा है। तो उस गेमिंग फीचर का ही एक बहुत ही कमाल का फीचर हमारे Vivo v29 में दिया गया है। उसके लिए आना है हमें अपने फ़ोन के सेटिंग्स में, सेटिंग्स में नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अल्ट्रा गेम मोड। तो सिंपली से हम लोग जो है वो इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसमें बहुत सारे जो है वो ऑप्शन निकल के आ जाते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे आएंगे सबसे नीचे यहाँ पे कॉर्नर में आपको ऐड वाली ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो हमें सिंपली से ऐड पे क्लिक करना है। अब आपने जो भी गेम्स अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखे हो, इंस्टॉल करके रखे हो, उसको यहाँ से सिंपली से ऑन कर लेना है। सभी लोग जो है वो पबजी या फिर BGMI या फ्री फायर, इन्हीं तीन में से बहुत सारे गेम्स को जो है वो खेलते होंगे। तो जो भी आप गेम करना पसंद करते हो उसको आपने को यहाँ से सिंपली से ऑन कर लेना है। ऑन कर दोगे वो जो है वो आपकी गेम मोड में ऐड हो जाएगी। उसके बाद क्या करना है कि आपको यहाँ पे ब्लॉक नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अब इसका मतलब गाइज ये होता है कि अगर आप गेम मोड को ऑन करके गेम खेल रहे हो तो कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आएगा वो आपको डायरेक्टली आपके स्क्रीन पे जो है वो शो नहीं होगा, वो आपकी बैकग्राउंड में चली जाएगी। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको निकल के आता है म्यूट कॉल। अगर यहाँ पे आप लोग को दो ऑप्शन देखने को मिलता है, बैकग्राउंड कॉल और रिजेक्ट कॉल। अब इसमें अगर आप लोग यहाँ पे बैकग्राउंड कॉल को ऑन करोगे तो क्या होगा कि आपने गेम मोड में डाल के गेम को खेल रहे हो, किसी का भी कॉल आएगा वो आपको बैकग्राउंड में चले जाएगी, यानी कि आपको पता तो चलेगा लेकिन उससे आपको जो है वो कोई भी ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होने को मिलेगा। फिर यहाँ पे देखने को मिलेगा ऑप्शन रिजेक्ट कॉल। अब इसका मतलब गाइज ये होगा कि आपने इसको अगर ऑन करके रख दिया है तो किसी का भी कॉल आएगा उसकी कॉल जो है वो ऑटोमेटिक से रिजेक्ट हो जाएगी, यानी कि आपको पता भी नहीं चलेगा और जो भी आपको कॉल करेगा उसको जो है वो बिजी शो होने लगेगी। तो इस तरीके से जो है वो आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है, बैकग्राउंड कॉल और रिजेक्ट कॉल। तो आपको जो बेटर लगे उसको यहाँ से जो है वो ऑन करके रख लेना है। अब इसी की बात करें यहाँ पे तो आपको view enhancement, 4D game vibration, sound quality effects, इस तरीके के जो है वो आपको बहुत सारे जो है वो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। आप लोग अपने एज के हिसाब से जो है इसको कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन गेमिंग फीचर है आपको Vivo v29 smartphone में देखने को मिल रहा है। इसको अगर आप लोग ऑन करके गेम खेलोगे तो आपको कहीं से भी जो है वो कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा।
आप लोग आसानी से जो है वो अपने गेम पे फोकस कर सकते हो और अच्छा खासा रैंक जो है वो अपनी गेम में जो है वो हासिल कर सकते हो। तो बहुत ही कमाल का ये फीचर था अल्ट्रा गेम मोड। दूसरे कमाल के फीचर की बात करें तो आप लोग अपने स्मार्टफोन में जो है वो फोटोग्राफी करना पसंद करते हो या फिर वीडियोग्राफी करना पसंद करते हो, तो ये एक कैमरा फीचर होने वाला है। तो इसको हम लोग सिंपली से अपने कैमरा को जो है वो ओपन करेंगे। कैमरा को ओपन करने के बाद आपको सिंपली से यहाँ पे मोर वाली एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, मोर वाले ऑप्शन पे हमें आ जाना है। अब इसमें आपको कई सारे जो है वो फीचर्स देखने को मिलते हैं, लेकिन जो हमारा बेहतरीन कमाल का फीचर है वो यहाँ पे आपको डुअल व्यू देखने को मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अब आप लोग क्या कर सकते हो कि अपने एक ही स्मार्टफोन में एक ही एक स्क्रीन पे जो है वो फ्रंट और बैक दोनों कैमरा से जो है अपने वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। जैसा कि हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे, हमारी रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी। अब जो भी रिकॉर्डिंग होगी वो हमारी फ्रंट और बैक कैमरा दोनों से होगी। अब आप लोग इसकी साइज़ को जो है वो भी कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो, जितने पे भी एडजस्ट आपने एक बार कर दिया है उसी में जो है वो हमारी रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगी। अब इसमें जो है वो आप लोग एक और सेटिंग कर सकते हो, वो ये है कि हमें सिंपली से यहाँ पे इसको स्टॉप करना है। अब ऊपर में एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा जहाँ से आपको क्या करना है कि यहाँ से क्लिक कर देना है। अब क्या होगा कि यहाँ से क्लिक करने के बाद आप लोग जो भी रिकॉर्डिंग करोगे वो एक वीडियो कॉल टाइप रिकॉर्डिंग होगी, यानी कि आपकी फ्रंट कैमरा की जो है वो रिकॉर्डिंग यहाँ पे शो होगी और बैक कैमरा की रिकॉर्डिंग जो है वो यहाँ पे सेव होगी। आप लोग को मैं एक बार फिर से जो है वो यहाँ से रिकॉर्ड करके दिखा देना चाहूँगा। चलिए हमारी दोनों जो है वो ड्यूअल व्यू में जो वीडियो रिकॉर्ड हो चुकी है। अब लोग हम लोग सिंपली से इसको ओपन करेंगे और प्ले करके देखेंगे। आप लोग देख सकते हो कि हमारी रिकॉर्डिंग जो है वो पूरी की पूरी सेव हो चुकी है। मैं इसको भी आप लोग को दिखाना चाहूँगा, जो भी हमने रिकॉर्ड करी है वो देख सकते हो आप लोग, पूरी डुअल व्यू यानी कि आगे और पीछे की दोनों की कैमरा से जो है वो आप लोग एक ही साथ एक ही स्क्रीन पे जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हो। और बहुत ही कमाल का फीचर, अगर आप लोग ब्लॉगिंग वगैरह करना चाहते हो, आप लोग सिनेमैटिक शॉट्स वगैरह लेना चाहते हो, तो काफ़ी कमाल का ये डुअल व्यू वाली फीचर जो है वो आपकी होने वाली है। और भी कई सारे फीचर्स कैमरा में आपको देखने को मिलता है। अगर आपको किसी पे भी वीडियो चाहिए वो मुझे नीचे डिटेल्स में कमेंट में बता सकते हो, मैं उस पर भी वीडियो बना के ला दूंगा। Vivo V29 smartphone के तीसरे कमाल के फीचर की बात करें तो वो आपको देखने को मिलेगा आपके फोन के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आना है, ऊपर वाले सिंपली से आपको सर्च वाले ऑप्शन पे जो है वो क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे गाइज आपको सर्च करना है ऐप क्लोन। हम लोग सिंपली से सर्च करेंगे यहाँ पे ऐप क्लोन। ऐप क्लोन जैसे ही हम लोग सर्च करेंगे यहाँ पे ऐप क्लोन की ऑप्शन निकल के आ जाएगी। अब यहाँ से जो है वो आपको कई सारे ऑप्शन निकल के आ जाएंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे ये ऐप क्लोन होता क्या है, तो गाइज ऐप क्लोन क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूँ। चलिए हमने फेसबुक को यहाँ से ऑन करी, इंस्टाग्राम को ऑन करी, फ्लिपकार्ट को ऑन करी, हमने तीन एप्लीकेशन को जो है वो यहाँ से ऑन कर ली। अब गाइज देखना मैजिक क्या होगा। हम लोग आते हैं सिंपली अपने एप्लीकेशन पे। अब देखो कि हमारी फेसबुक पे अगर हम लोग आए तो हमारी एक फेसबुक जो पहले से है वो तो है ही, यहाँ पे सेकेंड फेसबुक करके हमारी एक और फेसबुक आ चुकी है। फ्लिपकार्ट को भी हमने ऑन करी थी, यहाँ पे फ्लिपकार्ट और सेकेंड फ्लिपकार्ट करके एक और ऑप्शन आ गई।
इंस्टाग्राम और सेकेंड व्हाट्सएप इंस्टाग्राम करके जो है वो एक और ऑप्शन आ गई। यानी कि आप लोग अपने एक ही फ़ोन में जो है वो एक एप्लीकेशन का दो दो एप्लीकेशन चला सकते हो और दोनों में अलग अलग अकाउंट को जो है वो आप लोग लॉगिन भी कर सकते हो। यानी कि इसको आपको ऐप क्लोन करने के लिए जो है वो किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग अपने खुद अपने फ़ोन के इस फीचर से जो है वो अपने फ़ोन की ऐप क्लोन कर सकते हो और दो दो अकाउंट का जो है वो यूज़ कर सकते हो। फिर आपको लगे, लगे कि नहीं मुझे एक ही ऐप का काम है, इसको यहाँ से सिंपली से ऑफ कर दोगे, उसकी डबल ऐप जो है वो ऑटोमेटिक से हट जाएगी। बहुत सारे फ़ोन में क्या होता है कि आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की मदद लेनी पड़ती है, तब जाके जो है वो आप लोग किसी भी एप्लीकेशन का दो एप्लीकेशन अपने फ़ोन में चला सकते हो। और यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो कि ऐप क्लोन के थ्रू तो इसको यूज़ कर ही सकते हो, प्लस आप लोग चाहो कि तीन मैं ऐप चलाऊँ तो एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का मदद ले लो। आप लोग अपने एक ही फ़ोन में जो है वो तीन तीन एप्लीकेशन का जो है वो यूज़ कर पाओगे। तो ये भी ऐप क्लोन वाली फीचर जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन फीचर है। आप लोग अपने ज़रूरत के हिसाब से इसको ऑन कर सकते हो, फिर ज़रूरत खत्म होता है तो इसको ऑफ भी कर सकते हो। तो काफ़ी कमाल का ये तीनों features था। आपको इस तीनों में से कौन सा वाला फीचर जो है वो सबसे ज़्यादा कमाल का लगा है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सभी दोस्तों के पास ये वीडियो शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली ऐसी ही tips and tricks की वीडियोज आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।